Hey guys, welcome back to my YouTube channel Riddhi boutique. Friends, आज हम ये ब्यूटीफुल नेक डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। तो इसे हम कैसे बना सकते हैं, किस आसान तरीके से बना सकते हैं, वो मैं आपको आज इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। तो चलिए गाइज, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम इसका मेजरमेंट देख लेते हैं कि हमने कटिंग कैसे की हुई है इसकी। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने दो अस्तर के फैब्रिक लिए हुए हैं और एक मेन पार्ट लिया हुआ है। सबसे पहले हमें कॉटन के फैब्रिक का देख लेना है मेजरमेंट। तो हमारी लेंथ है तेरह इंच प्लस एक इंच के मार्जिन लेके चौदह इंच, सवा दो इंच पर नेक है, पाँच इंच पर हमारी शोल्डर है। आर्मोल का साइज हमने साढ़े पाँच इंच पर लिया हुआ है। चेस्ट साइज हमारा तीस इंच चेस्ट साइज के हिसाब से बन रहा है, तो उसका फोर्थ पार्ट मैंने साढ़े सात इंच प्लस दो इंच की मार्जिन ली हुई है। कमर का साइज हमारा साढ़े छः इंच है, छब्बीस इंच के हिसाब से, और तीन इंच के हमने यहाँ पर मार्जिन ली हुई है, एक इंच टक्स के लिए एक्स्ट्रा मार्जिन। नेक का साइज हमारा साढ़े दस इंच पर है। ब्रॉड मैंने ढाई इंच का दिया हुआ है नीचे से, और इस तरीके से हमें इस पर बॉक्स बना लेना है और उसके बाद हमें इस पर शेप देना है। आप कोई भी शेप ले सकते हैं फ्रेंड्स। मैंने यहाँ पे मटका विथ पान शेप लिया हुआ है। अब इसकी हमें कटिंग कर लेनी है। अब यह हमारा नेक कट हो चुका है। यह हमारा मेन फैब्रिक है अस्तर का, जिस पर हमने मेन कटिंग की हुई थी अपने मेजरमेंट के हिसाब से। ये दो पार्ट हमारे एक्स्ट्रा कटे हुए हैं, तो इसे पहले हमें मेन फैब्रिक के साथ जोड़ लेना है शाइनिंग वाले फैब्रिक को। तो देखिए इस तरीके से उल्टे पर रखकर हमें इसे पहले पूरा अच्छे से स्टिचिंग कर देनी है। ये दोनों पार्ट हमारे बिल्कुल भी मेजरमेंट के हिसाब से नहीं कटे हैं फ्रेंड्स, एक्स्ट्रा कटे हुए हैं थोड़े से। यह हमारे दोनों भी पार्ट अटैच हो चुके हैं। अब जो हमने कॉटन का फैब्रिक अपने मेजरमेंट के हिसाब से काटा हुआ था, उसे हमें इस तरीके से अच्छे से जमाते हुए रखना है और पिनअप कर लेनी है। उसके बाद हमें नेक पर एक पाउड़ी की सिलाई लगाते हुए इस तरीके से स्टिच लगा लेनी है। तो देखिए यह हमारी नेक पर स्टिच लग चुकी है। अब इस नेक की हमें कटिंग कर लेनी है। तो कटिंग करने के लिए बिल्कुल किनारे किनारे कट करना है और उसके बाद छोटे छोटे कट लगा लेने हैं ताकि यह इजीली अच्छे तरीके से फोल्ड हो जाए। देखिए इस तरीके से हमने कट लगा ली है इस पर। इस पर हमें जमाऊ सिलाई लगा कर ले लेनी है। जमाऊ सिलाई लगाने से आ, हमारा अस्तर बहुत अच्छी तरीके से अपोजिट साइड में फोल्ड हो जाता है फ्रेंड्स, इसलिए जमाऊ सिलाई लगा सकते हैं या फिर आप इस पर आयरन भी कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप, हमारा नेक बनकर रेडी हो चुका है। अब इसके चारों तरफ से भी हमें स्टिचिंग डाल देनी है, नेक पर भी और बाकी का जो फैब्रिक अलग-अलग है उस पर भी हमें स्टिचिंग डाल देनी है। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसे बिल्कुल पैक कर दिया है और बाहर के साइड से भी हम इस पर स्टिच डाल दे रहे हैं। उसके बाद जो भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है, जो हमने एक्स्ट्रा कट किया है, उसे हमें निकाल लेना है। तो देखिए यह हमारा बैक पार्ट टोटल रेडी हो चुका है। अब हमें डिज़ाइन के लिए freel तैयार करनी है। freel के लिए मैंने ये दो टुकड़े लिए हुए हैं। इसकी लेंथ देखिए चार फोल्ड में है, तो यह ग्यारह इंच का है, यानी टोटल यह चौवालीस इंच का है। दोनों भी पार्ट हमारे चौवालीस चौवालीस इंच के हैं और इसकी चौड़ाई मैंने तीन इंच की ली हुई है।
ठीक है, दोनों भी हमारे जो टुकड़े हैं उसकी चौड़ाई मैंने तीन इंच की ली हुई है और लेंथ हमारी चौवालीस चौवालीस इंच की है। दोनों भी पार्ट को हमें अटैच कर लेना है क्योंकि यह हमें बहुत ही लंबा चाहिए होता है फ्रिल लगाने के लिए। पूरे नेक में हमें फ्रिल लगानी है और इस तरीके से हमने इसे जोड़ लिया है। अब इसे हमें डबल में फोल्ड कर देना है। तो देखिए डबल में फोल्ड करते हुए खुले साइड से हमें एक स्टिच लगा लेनी है पूरे कपड़े में और उसके बाद हमें इस पर freel तैयार करनी है। तो freel फ्रेंड्स मैं आधा आधा इंच की ले रही हूँ, आप बड़ी या छोटी भी ले सकते हैं। तो देख सकते हैं आप इस तरीके से आधा आधा इंच के फैब्रिक को हमें फोल्ड करते जाना है और एक साइड से जो हमारा खुला साइड है उस तरफ से हमें इस पर स्टिच लगानी है। तो देखिए अच्छे तरीके से हमें इसे फोल्ड करते जाना है और उसके बाद पूरी एक जैसी दिखना चाहिए फ्रेंड्स, कम या ज़्यादा नहीं दिखना चाहिए। अगर आप आधा इंच की ले रहे हैं तो पूरी भी freel हमें आधा इंच की ही लेना है। अगर आप एक इंच की ले रहे हैं तो आपको पूरी भी freel एक इंच की ही लेना है। तो देख सकते हैं आप इस तरीके से हमारी freel रेडी हो चुकी है। अब हमें नेक पर इसे रेडी करना है। तो देखिए जिस तरफ से हमने स्टिच लगाई हुई थी उसी तरफ से हमें इसे नेक पर रखना है और स्टिच लगानी है। नेक के बराबर नहीं रखना है फ्रेंड, थोड़ा सा अंदर लेते हुए रखना है क्योंकि यह हमारा खुला हुआ भाग है, इसके धागे धागे निकल सकते हैं, इसलिए हमें थोड़ा सा नेक से अंदर रखना है इसे और स्टिच लगानी है क्योंकि उसके ऊपर हम लेस लगाकर इसकी फिनिशिंग देंगे। तो देखिए जो भी शेप आप लेते हैं नेक का उस पर हमें अच्छे तरीके से इसे एडजस्ट करते हुए freel लगा लेनी है और उसके ऊपर से हमें फिर लेस लगा लेनी है जिससे कि हमारे नेक की पूरी तरीके से फिनिशिंग आ जाए। सो गाइस कुछ इस तरीके से हमें freel वाला नेक रेडी करना होता है जो कि हमने कर लिया है। अब इसके ऊपर हमें बो और टाई लगानी है, लेकिन सबसे पहले हम कमर के टक्स लगा लेते हैं और कमर की फिनिशिंग कर देते हैं। इस तरीके से हमें फोल्ड करना है, दोनों तरफ से टक्स लगा लेने हैं और कमर की फिनिशिंग दे देनी है। अब हमें ऊपर बो लगाने के लिए उसका डिस्टेंस देखना है, तो हमारा छह इंच का आ रहा है, आपका कम या ज्यादा भी आ सकता है। जो हमारा नेक से कपड़ा निकला हुआ था उसे हमें डबल में फोल्ड करना है और सीधी स्टिच डाल देनी है। आप जितनी भी चौड़ी पट्टी तैयार करना चाहे उतनी कर सकते हैं। मैंने डेढ़ इंच की की हुई है यहाँ पर, देख सकते हैं आप, ये देखिए। और लेंथ हमें दस इंच की रखनी है क्योंकि हमें छह इंच रेडी चाहिए होता है। तो देखिए इस तरीके से हमें इसे सिलाई लगाकर फोल्ड कर देना है। यह हमारी पट्टी रेडी हो चुकी है। यह मैंने बो भी रेडी करके रखा हुआ था फ्रेंड्स। अगर आप इस तरीके का बो बनाना चाहते हैं तो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर इसका वीडियो शेयर किया हुआ है, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने सेंटर में बो को अटैच कर दिया है पट्टी पर और अब हमें जहां पर भी इसे अटैच करना होता है उसे अच्छे तरीके से सेट कर लीजिए, पिनअप कर लीजिए और उसके बाद एक एक सिलाई उस पर लगा दीजिए।
इस तरीके से हमें स्टिच डाल देनी है, जिससे कि हमारा नेक पूरी तरीके से रेडी हो जाएगा। इस ब्लाउज में फ्रंट पार्ट का भी मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है फ्रेंड्स। वन टक्स ब्लाउज की कटिंग हुई है इस पर और स्टिचिंग का भी मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमारा नेक रेडी हो जाता है। इस ब्लाउज पर मैंने डिजाइनर स्लीव्स भी अटैच की है फ्रेंड्स, उसका भी वीडियो मैं बहुत ही जल्द आपके लिए लेकर आऊंगी। तो देख सकते हैं आप कुछ इस तरीके से हमारा नेक रेडी हो गया है। और प्लीज़ अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो आपको आसानी से मिल जाए। तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मैंने इस पर डबल फ्रिल स्लीव्स लगाई है, जिसका वीडियो मैं बहुत ही जल्द आपके लिए लेकर आऊंगी। और यह हमारा पूरा ब्लाउज बनकर रेडी हो गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.